हेलो दोस्तों my name is Priyanka Sharma और सब आप सब लोग कैसे हो? अच्छे रहो, स्वस्थ रहो। और आज तो गाड़ी में ही वीडियो बनाना पड़ रहा है। पाँच मिनट के लिए गाड़ी रोकी है। एक्चुअली दूसरे हॉस्पिटल में कहीं प्रोसीजर करने जाना है मुझे। और तो फिर बाकी आप लोगों का जो भी मुझे थोड़ा बहुत प्यार मिल रहा है तो फिर मैं वीडियो नहीं बनाती हूँ तो मुझे बहुत अजीब लगने लग जाता है खुद को ही कि यार चाहे मैं थोड़ा ही बनाऊँ, चाहे मैं एक ही वीडियो बनाऊँ, पर मैं आप लोगों के लिए कुछ कुछ तो करूँ, जो आप मेरे को थोड़ा सा प्यार दे रहे हो उसके लिए तो करूँ ना। तो और अपने दिल के सेटिस्फेक्शन के लिए भी, क्योंकि मुझे बहुत सारी चीज़ें हैं जो मुझे कहीं मतलब कुछ भी न्यूज़ में आता है, कुछ भी होता है, कोई चीज़ मुझे बुरी लगती है तो फिर आजकल ये सोशल मीडिया बहुत अच्छी चीज़ है यार, उससे आप अपने है ना दिल की बात ना लोगों तक आप पहुँचा सकते हो। फ़िलहाल मेरा ना मतलब एक ही वो है कि यार पाँच छः महीने ये जो आरती और छोटू का जो हुआ था यार, आरती से मिलने रात को छोटू गया था, बिहार में जो केस हुआ था और फिर छोटू को आरती के घर वालों ने बहुत ही बुरी तरीके से उसको करंट लगा के बहुत बुरे तरीके से मार डाला था। जबकि छोटू के फादर भी बाहर खड़े थे, वो भी सुन रहे थे, लेकिन उन्हें ये नहीं पता था कि मतलब वो उसके बच्चे को मार ही डालेंगे, नहीं तो वो पुलिस को बुलाते, कुछ करते, एक्शन लेते। खैर अब तो ये सब बातें करने से कोई मतलब नहीं रहा, क्योंकि वो तो बेचारा ये दुनिया छोड़ के चला गया और जो चीज़ें चली जाती है वो वापस आने वाली है नहीं। तो उस पर अपन अगर अब कोई बात करें तो कोई मतलब वाली बात ही नहीं है। बट अभी मेन मुद्दा क्या है, मेन पॉइंट मेरा ये है कि मतलब जब ये कांड हुआ था तो वीना जी ने आरती के साथ खड़े हुए, उसकी हेल्प की, है ना, और भी महिलाएँ काफ़ी सारी आगे आई। तो आर छोटू के मरने पे उसका जो क्रियाक्रम वगैरह था वो भी आरती ने किया। तो वो सब, और आरती ने बोला कि मैं छोटू की विधवा बन के मैं इसी घर में रहूँगी। तो आज अगर उसने, आज अगर मतलब वहाँ के समाज वालों ने, उन सबने अगर मिलकर छोटू के बड़े भाई से आरती की शादी करवा दी, तो उससे मुझे समझ में नहीं आ रहा है कि मतलब क्या प्रॉब्लम हो रही है। उस लड़की की एज क्या है, वो उन्नीस बीस इक्कीस इतनी एज है।
इतनी एज है ना मतलब अभी तो शायद वीना जी आप तो बहुत मतलब बहुत सीनियर हो, एडल्ट हो, आप में वो सोचने समझने की वो शक्ति है जो आरती में नहीं है आपके बराबर, क्योंकि आपने आपकी ज़िंदगी का जो एक्सपीरियंस है वो आपका एक्सपीरियंस है और आरती का है जो आरती का है। उसने उस टाइम पे बोल दिया कि ठीक है मैं उसकी विधवा बन के रहूँगी, वो उसके घर में रह रही है। फिर समाज वाले और जो समाज के नहीं हैं वो भी ऑब्जेक्शन उठा रहे हैं, भाई आप किस हिसाब से इस घर में रह रहे हो, जो भी है सेक्टा सेक्टा, मतलब कुल मिला के मरना औरत का ही है। मतलब मुझे तो समझ में नहीं आ रहा आपको, आपने जब वो हुआ आरती के साथ गलत हुआ तो आप उसके बुरे में आप खड़े रहे, और मैं तो कहती हूँ जो बुरे में खड़ा होता है वो ही आपका सच्चा वो होता है, मतलब दोस्त मान लो या आपका वैल्यूएशन मान लो, कुछ भी मान लो, वो होता है। तो अगर आज अगर मतलब छोटू के घर वालों ने आरती से मोनू की शादी, मतलब आरती की मोनू से शादी करा दी, तो आपको तो इस चीज़ में मतलब खुश होना चाहिए, अप्रिशिएट करना चाहिए, प्लस उनको आशीर्वाद देना चाहिए, और ना कि आप उनको ये बोलो कि भाई ये पहले जो कर रही थी वो सब दिखावा था, प्यार था कि नहीं था, ब्ला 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 जो भी है। मतलब एक औरत ही औरत को मतलब यार नीचे गिरा रही है, वो भी आप तो इतने एक्सपीरियंस्ड हो यार वीना जी, आप आप सोच समझ के आप कोई बात बोलो ना कि आप क्या बोल रहे हो। मतलब छोटू मर गया, वो तो गया अपनी ज़िंदगी, उसकी ज़िंदगी तो चली गई। तो आप क्या चाहते हो कि मतलब आरती भी अब अपनी पूरी ज़िंदगी उसकी याद में, उसकी यादों के सहारे, मतलब कैसे, मतलब ऐसे मतलब जी सकता है कोई आदमी? मतलब मरना हर तरीके से औरत का ही है। वो छोटू से प्यार करती थी, छोटू से छोटू उससे मिलने गया तो बोल दिया भाई उनको गलत उसमें देखा गया तो उस लड़की के ऊपर इल्ज़ाम लगाए गए। आज उसने शादी कर ली तो उस लड़की पे इल्ज़ाम लगाए जा रहे हैं, तब भी वो गलत थी, आज भी वो गलत है। तो मतलब कुल मिला के मतलब india में है क्या? मतलब आज भी 2022 चल रहा है भाई, 2023 आने वाला है। आज मतलब यार औरत औरत का ही दर्द नहीं समझ रही है। उसने शादी कर ली यार, खुश होना चाहिए, उसको भी ज़िंदगी जीने का हक है, उसको भी वो ज़िंदगी जीने दो ना यार। आप इस तरीके से ये बातें करके, ये सब करके यार क्यों ऐसा कर रहे हो, क्यों ऐसे रिप्रेजेंट कर रहे हो आप अपने आप को कि मतलब आगे से मतलब फिर तो कोई किसी महिला को प्रॉब्लम होगी, आप कल उनके साथ जाके खड़े होगे, फिर अगर वो औरत उस प्रॉब्लम से बाहर निकल के कुछ अपने लिए रास्ता निकालेगी आगे जीने का, तो आप कह दोगे कि भाई वो तो गलत है, बिल्कुल गलत है। तो ये चीज़ तो ठीक नहीं हुई ना वीना जी। देखो जो भी है, मैं आपकी रेस्पेक्ट करती हूँ क्योंकि आप औरतों की बहुत मदद करते हो, मैं भी एक औरत हूँ तभी मैं ये बात बोल रही हूँ। बट आप आरती की आप माँ के समान हो यार, आप एक बार उसकी जगह खड़े होके एक बार आप देखो। मैं ये नहीं कहती कि यार वो पूरी तरीके से वो सही है, वो एकदम से सही है, वो बच्ची है यार, अभी बच्चे गलतियाँ करते हैं, आपके भी बच्चे होंगे वो भी गलती करते होंगे ना, आप उनको भी तो माफ़ करते हो ना। तो मेरे कहने का मतलब बस इतना ही है कि ठीक है उसने शादी कर ली है तो अच्छा है ना, वो वो मतलब उस घर में रह रही है, उसको जो छोटू को वो प्यार करती है वो भी उसका है, और वो उसके सहारे उसके घर में उसके भाई के सहारे वो वो भी रह लेगी और वो अपनी ज़िंदगी काट लेगी भाई। अब उसने बोल दिया कि मैं छोटू की विधवा बन के रहूँगी, तो आप लोगों को ये सब देख के अच्छा लगेगा कि वो ज़िंदगी भर उसकी शादी तो उसकी हुई नहीं थी छोटू से, फिर भी वो उसकी विधवा बन के आज ज़िंदगी अपनी बर्बाद करके अगर वो बैठ जाएगी, तो ये देख के आप लोगों को अच्छा लगेगा? ये देख के आपको अच्छा लगेगा कि भाई हाँ ये विधवा बन के रह रही है, इसने बोला था वो इसने किया। बट आपको ये देख के अच्छा नहीं लग रहा कि अगर उसने शादी कर ली है तो चलो भाई उस बच्ची के लिए अच्छा हो गया, वो अपनी लाइफ को आगे मूव ऑन कर सकती है। किसी के जाने से किसी की ज़िंदगी रुक जाती है क्या? नहीं रुकती ना। आपने ही बोला जिसके डाइवोर्स जाते हैं, जिनके पति मर जाते हैं, क्या वो महिलाएँ नहीं रहती, सिंगल मदर्स नहीं रहती? रहती हैं भाई, रहती हैं। कौन कह रहा है कि सिंगल मदर नहीं रहती या डाइवोर्स वाले नहीं रहते या विडो वाले नहीं रहते? रहते हैं। लेकिन ये भी तो होता है ना, जिनका डाइवोर्स कई बार किसी से हो जाता है तो वो क्या दूसरी शादी नहीं करते? कर लेते हैं। विडो हो जाती है तो वो भी कर लेते हैं ना। जब शादीशुदा आदमी मतलब डाइवोर्स होने के बाद शादी कर सकता है, विडो होने के बाद शादी कर सकती है महिला, वो उनका एक सेल्फ डिसीजन है भाई। उनको अगर वो विडो हो गए, उनका मन है कि भाई मुझे अब शादी नहीं करनी तो वो नहीं करते। डाइवोर्स हो गया तो वो सोचेंगे कि भाई मुझे नहीं करनी तो वो नहीं करते।
भाई ये ये उनका कॉल है भाई, ये उनकी लाइफ है, उनका कॉल है कि उन्हें अपनी लाइफ आगे कैसे गुजारनी है। बट आरती की तो शादी ही नहीं हुई, उसकी तो पूरी ज़िंदगी पड़ी थी। वो उस ज़िंदगी को छोटू के साथ जीना चाहती थी बट नहीं जी पाई। पर इसका मतलब ये थोड़ी ना है कि वो मतलब उसकी पूरी लाइफ स्पॉइल कर दो सब मिलके। मीडिया वाले, कुछ मीडिया वाला अच्छे बोल रहे हैं, कुछ लोग कुछ मीडिया वाले गलत बोल रहे हैं। अरे यार, फिर टीआरपी के लिए कुछ भी करोगे? आपको किसी के इमोशंस की थोड़ी बहुत भी कदर नहीं है कि आप कुछ भी बोल रहे हो, कुछ भी कुछ भी जो आपके मन में आ रहा है। क्या गलती कर दी उसने शादी करके और समाज वालों ने? ठीक है, समाज उस टाइम नहीं था खड़ा, नहीं था छोटू के मामले में खड़ा, लेकिन जब इतना बड़ा कांड हो गया तो उस समाज को भी तो समझ में आया ना कि हम गलत थे। तो और और समाज के विचार कैसे बदलेंगे? जब कोई चीज़, कोई घटना घटती है, फिर समाज उस पर विचार करता है कि हाँ यार, ये चीज़ गलत हो गई, अगर हम वहाँ पे ऐसे करते तो ये ऐसा नहीं होता। तो समाज ने कुछ सोचा होगा, कुछ समझा होगा, तभी तो उन दोनों की शादी कराई। ऐसे तो मतलब क्या चाहते हो आप लोग? वीना जी, आपने क्या सोच समझ के मतलब जो भी स्टेटमेंट दिया आपने मीडिया के सामने कि वो झूठ बोल रही थी, ये है वो है फलाना ढिमका, आप क्या चाहते हो? आपकी बेटी होती उसके साथ ऐसा हो जाता, ठीक है, वो किसी से प्यार करती थी और भाई उसका लवर मर जाता, और फिर उसके बाद क्या आप अपनी बेटी को ज़िंदगी भर घर बिठा के रखते? आप अपने पे भी तो लेके सोचो ना, आप उसको ज़िंदगी भर घर बिठा के रखते क्या कि नहीं उसका लवर बन गया, मेरी बेटी ने बोल दिया मैं उसकी विधवा बन के रहूँगी, तो भाई वो विधवा बन के बैठी रहेगी घर में। शादी हुई नहीं, कुछ हुआ नहीं, लवर था मर गया, तो मतलब क्या है ये सब? मतलब समाज समाज समाज, अरे हर चीज़ क्या औरतों को ही फेस करनी है? अपने समाज की क्या मानसिकता है, समझ ही नहीं आ रहा है। मतलब हर एक चीज़ में मतलब औरत ही गलत, भाई औरत ही गलत, औरत ही गलत। आज भी दो दो हज़ार तेईस आने वाला है, कुछ नहीं चेंज हुआ, कुछ भी चेंज नहीं हुआ। आधे लोग की अभी भी यही मानसिकता है कि औरत एक पैर की जूती है, उसको वही बना के रखना चाहते हैं वो। नहीं भाई, अब आप नहीं बना सकते।
औरतें आदमियों से ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है, वो अपना घर भी संभालती हैं, वो अपनी प्रोफेशनल लाइफ भी संभालती हैं, वो अपना सब कुछ संभालती हैं। उनका अपना एक ओपिनियन है आज आज की महिला का। और वीना जी, खैर, मुझे जो बुरा लगा वो मैंने बोला, बाकी आपको कोई बात मेरी बुरी लगी हो तो उसके लिए सॉरी, बट बाकी मेरा जो पॉइंट ऑफ व्यू था मैंने वो रखा है पब्लिक के सामने। अच्छा लगे तो बताना, बुरा लगे तो बताना, और आप इस बात से सहमत हो या नहीं। ख़ास तौर पे मैं मैं सिर्फ ये मैसेज मैं औरतों के लिए दे रही हूँ कि मुझे ये चीज़ बताओ कि यार ये गलत है या ये सही है, मैं सही बोल रही हूँ या मैं गलत बोल रही हूँ। क्योंकि मेरी कोई आरती मेरी कोई रिश्तेदार नहीं लगती और ना ही वो मतलब मेरा उससे दूर दूर से कोई मतलब है, बट फिर भी मैं एक महिला होने के नाते ये बात बोल रही हूँ और ये बात मैं सब महिलाओं से बोल रही हूँ और ये मैसेज मैं महिलाओं के लिए ख़ास तौर पे मैं इसको आप लोगों के सामने रख रही हूँ। तो प्लीज़ मुझे बताओ मैं सही बोल रही हूँ या मैं गलत। Thank you very much दोस्तों।